Example 1, if P and Q are two distinct prime number then their HCF is. कहता P और Q दो डिफरेंट प्राइम नंबर है तो उसका HCF क्या होगा। जैसे आप कुछ भी ले लीजिए, जैसे दो डिफरेंट प्राइम नंबर, जैसे 2 और 3 ले लीजिए, तो इसका HCF क्या होगा, हमेशा 1 ही आएगा। जैसे आप 3 और 7 ले लीजिए तो इसका भी HCF 1 ही आएगा। आप 5 और 7 ले लीजिए तो इसका भी HCF 1 ही आएगा। मतलब दो डिस्टिंक्ट प्राइम नंबर लीजिएगा तो उसका HCF 1 ही आएगा। तो यहाँ पे आपसे पूछा था HCF और P और Q, ये भी दो डिस्टिंक्ट प्राइम नंबर है तो इसका भी HCF क्या आएगा, 1 ही आएगा। तो यहाँ पे option D. Example second, if P and Q are two distinct prime number then their LCM is. यदि P और Q दो डिस्टिंक्ट प्राइम नंबर है तो इसका LCM क्या आएगा। तो यहाँ पे देखिए 2 और 3, इसका LCM 2 इंटू 3 आएगा। जैसे आप कुछ भी ले लीजिए 3 और 7, तो इसका LCM क्या आएगा, 3 इंटू 7। यानी दो डिस्टिंक्ट प्राइम नंबर लेंगे तो उसका LCM जो आएगा वो उसका प्रोडक्ट हो जाता है। तो यहाँ से हमसे पूछा था LCM of P और Q, तो इसका प्रोडक्ट कर दीजिए, that means P into Q, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। Example 3, let P be a prime number then sum of its factor. कहता है यदि P prime number है तो उसके फैक्टर का सम क्या होगा। जैसे आपको पता है कोई भी प्राइम नंबर लीजिए तो उसका दो ही फैक्टर होता है, एक 1 और एक वो नंबर खुद। तो अगर P prime number है तो इसका भी दो ही फैक्टर होगा, एक 1 और एक नंबर खुद, that means P। अब इसका सम क्या हो जाएगा, 1 प्लस P, तो ऑप्शन सी। एग्जाम्पल 4 देखिए, कहता है let P be a prime number the quadratic equation having its factor as 0 is. ये आपका चैप्टर 2 में पढ़ना है तो आप 2 पढ़ लीजिए, उसके बाद इसको बनाइएगा, ज़्यादा क्लियर होगा। जैसे बोला P एक प्राइम नंबर है, तो जब P prime number है तो इसका तो दो ही फैक्टर होगा, एक 1 और एक P खुद। तो यहाँ पे दो फैक्टर हो गया। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपसे पूछा है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होगा, जिसका ये जो फैक्टर है वो उसका जीरोज है, इसका जो फैक्टर निकला है दो को वो ये क्या है, जीरोज है इसका। That means यहाँ पे एक जीरोज को मान लीजिए अल्फा इक्वल टू 1 और एक जीरोज को मान लीजिए बीटा इक्वल टू पी। तो यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्मूला होता है P of x equal to x square minus x alpha plus beta plus alpha into beta. ये आपको चैप्टर 2 में पढ़ना है, इसलिए आपको अभी इसको याद कर लेना है। तो ये हो जाएगा x square minus x, alpha की जगह 1 और बीटा की जगह पी, अब प्लस यहाँ पे alpha into beta that means 1 into P, P रह जाएगा। तो यही आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर एग्जाम्पल फाइव कहता है the LCM of a smallest two digit composite number and a smallest composite number is. कहता है smallest two digit composite number और स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर का एलसीएम क्या होगा। तो smallest two digit composite number क्या होगा, तो ये आपका होता है टेन, और स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर ये होता है फोर। तो आप बताइए इसका एलसीएम क्या होगा, फोर और टेन का, तो एलसीएम निकालेगा तो ट्वेंटी आएगा। Example six, the HCF of a smallest prime number and a smallest composite number. तो स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर होता है टू और स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर फोर, तो इसका एचसीएफ पूछा है, तो टू और फोर का एचसीएफ टू होगा। Example seven, the smallest number divisible by all natural numbers between one and ten both inclusive is. कहता वह स्मॉलेस्ट नेचुरल स्मॉलेस्ट नंबर बताइए जो वन से लेकर टेन तक सारे नंबर से डिविजिबल होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, जैसे आपको हम बोलते हैं कि एक स्मॉलेस्ट नंबर बताइए जो दो और फोर दोनों से डिविजिबल होना चाहिए, तो आप क्या करिएगा, दोनों का एलसीएम निकाल लीजिएगा, तो यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा फोर। अब फोर सबसे छोटा नंबर है जो दो और चार दोनों से कटेगा। फोर से छोटा आप कोई भी नंबर ले लीजिए, दोनों से कभी नहीं कटेगा। तो यहाँ पे भी हमको क्या करना होगा, वन से लेकर टेन सभी का एलसीएम निकालना होगा। तो वन का वन, टू का भी टू, थ्री का प्राइम फैक्टर थ्री ही रहेगा, फोर को टू का स्क्वायर, फाइव को फाइव ही रखनी, सिक्स को टू इंटू थ्री, सेवन का सेवन ही रहेगा, और एट को क्या लिखेगा टू पे पावर थ्री, नाइन को थ्री का स्क्वायर और टेन को लिखेगा टू इंटू फाइव। यहाँ पे एलसीएम निकाल लीजिए, तो एलसीएम में पहले सारे प्राइम नंबर को लिख लीजिए, टू आया है, थ्री, फाइव और सेवन। अब मैक्सिमम पावर डालिए तो टू पे मैक्सिमम पावर थ्री, थ्री पे मैक्सिमम पावर टू, और बाकी फाइव पे तो वन ही है, सेवन पे भी वन ही है। मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पे एट इंटू फाइव फोर्टी और थ्री का square nine into seven sixty three, तो यहाँ पे आ जाएगा two five two zero. Example eight, the HCF of two consecutive positive integer is. कहता है दो लगातार पॉजिटिव इंटीजर का एचसीएफ क्या होगा। जैसे दो लगातार थ्री फोर ले लीजिए, फोर फाइव ले लीजिए, या सिक्स सेवन ले लीजिए, मतलब कोई भी दो लगातार इंटीजर होना चाहिए। आपको पता है कि दो लगातार जो इंटीजर होता है वो हमेशा एक को प्राइम नंबर होगा और उसका एचसीएफ हमेशा वन होता है। तो यहाँ पे भी ये दोनों नंबर का एचसीएफ वन होगा। Example nine, let n be a natural number then LCM of n comma n plus one is. कहता है एन एक नेचुरल नंबर है तो इसका एलसीएम क्या होगा। देखिए यहाँ पे दे रखा है n comma n plus one, इसका मतलब ये लगातार नंबर है। आप एन के जगह कुछ भी वैल्यू पुट करिए, जैसे थ्री तो ये हो जाएगा थ्री और कॉमा फोर। आप सिक्स पुट करिए तो सिक्स कॉमा सेवन, मतलब ये लगातार नंबर आ रहा है। और लगातार नंबर का एलसीएम क्या होता है, उसका प्रोडक्ट होता है। That mean इसका एलसीएम क्या होगा, थ्री इंटू फोर का थ्री फोर का थ्री इंटू फोर हो जाएगा, सिक्स सेवन का सिक्स इंटू सेवन हो जाएगा, तो इसका एलसीएम इसका प्रोडक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे भी इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, इसका प्रोडक्ट हो जाएगा, तो हो जाएगा n into n plus one. Example ten करा if m equal to D n plus r where m and n are positive integer and d n are integers then n is the HCF of m and n if. तो कहता है एन है जो एम और एन का एचसीएफ कब होगा। जैसे देखिए इसको आपको हम समझाते हैं, एम इक्वल टू दे रखा डी एन प्लस आर, इसको आप लिखिए एन डी प्लस आर, इस तरीके से हम लिख सकते हैं। डी इंटू एन या एन इंटू डी, बात तो बराबर ही है। जैसे मान लीजिए आपके पास दो नंबर है, एक ले लीजिए फोर और एक ले लीजिए सिक्स, इसका एचसीएफ निकालिए तो एक बार में फोर टू बचेगा, फिर फोर आएगा, दो बार में फोर, ये कट जाएगा। तो यहाँ से हम अरेंज करते हैं किस तरीके से, ये जो बड़ा वाला वैल्यू होता है वो ए होता है और जो छोटा वाला वैल्यू होता है वो बी होता है। अब by Euclid division algorithm a equal to b q plus r, तो यहाँ से पहले इसको अरेंज करिए तो ये हो जाएगा six equal to four into one अब प्लस रिमाइंडर, यहाँ पे टू आ जाएगा। उसके बाद इसको अरेंज करिए तो ये हो जाएगा four equal to two into two plus zero, two into two plus zero. तो यही टू आपका क्या होता है, एचसीएफ हो जाता है। जब कब, जब ये रिमाइंडर जीरो होगा तब, तो यहाँ पे ये जो टू है वो आपका एचसीएफ हो जाएगा। तो यहाँ पे भी हमसे पूछा था कि एन एचसीएफ कब होगा, तो यहाँ पे भी एन एचसीएफ तभी होगा जब रिमाइंडर क्या होगा, जीरो होगा। तो it is only possible when remainder equal to zero. Remainder zero होगा तो ये एन आपका क्या हो जाएगा, एचसीएफ हो जाएगा। क्योंकि आपसे पूछ रहा था डी इंटू एन में बोला था कि n is the HCF of m and n, n m और एन का एचसीएफ कब होगा, तो ये एन एचसीएफ तभी होता है, यहाँ पर वाला नंबर एचसीएफ तभी होता है जब रिमाइंडर जीरो आ जाता है। तो यहाँ पे भी रिमाइंडर जब जीरो होगा तो ये इसका एचसीएफ हो जाएगा। Example eleven, if three is the least prime factor of m and five, एक minute, if three is the least prime factor of m, कहता है थ्री है जो एम का लीस्ट प्राइम फैक्टर है and five is the least prime factor of n, और फाइव है जो एन का लीस्ट प्राइम फैक्टर है, तो कहता है least prime factor of m plus n. यहाँ भी बताइए जब तीन लीस्ट प्राइम फैक्टर है तो एम का पॉसिबल वैल्यू क्या क्या हो सकता है, एक तो थ्री होगा, उसके बाद सिक्स देखिए, सिक्स को आप लिखिएगा टू इंटू थ्री, तो इसका तो सिक्स का लीस्ट प्राइम फैक्टर दो आ गया, जबकि यहाँ पे बोल रहा था थ्री होना चाहिए, तो ये गलत हो जाएगा। उसके बाद आप नाइन ले लीजिए, फिफ्टीन भी ले सकते हैं क्योंकि फिफ्टीन का होगा थ्री इंटू फाइव, तो यहाँ पे थ्री सबसे छोटा है, और ये बहुत सारा नंबर हो सकता है। फिर बोला five is the least prime factor of n, n का छोटा प्राइम फैक्टर फाइव है, तो एक तो वैल्यू फाइव हो जाएगा। फिर टेन देखिए, टेन को आप लिखिएगा टू इंटू फाइव, तो यहाँ पे लीस्ट प्राइम फैक्टर टू है जबकि होना चाहिए फाइव, तो टेन पॉसिबल नहीं होगा। फिफ्टीन भी आपका नहीं होगा। इसके बाद होगा ट्वेंटी फाइव, और भी बहुत सारा नंबर होगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, इस तरीके से। तो हमसे पूछा था एम प्लस एन, तो देखिए एम का आप कोई भी वैल्यू ये तीनों में से लीजिए और एन का वैल्यू कुछ भी ले लीजिए। जैसे हम नाइन ले लेते हैं और इधर ट्वेंटी फाइव ले लेते हैं, या फिर नाइन और फाइव ले लीजिए। एम का वैल्यू नाइन और एन का वैल्यू फाइव, तो ये आ जाएगा फोर्टीन। और फोर्टीन को आप फैक्टराइज करिएगा तो लिखिएगा टू इंटू सेवन, तो इसका लीस्ट प्राइम फैक्टर क्या है, टू है, तो आपका आंसर हो जाएगा टू। आप कोई भी नंबर पुट करके चेक करिए टू ही आएगा। एग्जाम्पल ट्वेल्व करा, if the HCF of 85 and 153 is expressible in the form इतना then the value of n। कहता है ये दोनों नंबर के HCF को इस फॉर्म में एक्सप्रेस किया गया है तो n का वैल्यू क्या होगा। जैसे एक चीज बताइए, जैसे हम बोलते हैं एक नंबर है एट और इसको हम एक्सप्रेस किए थ्री इंटू टू प्लस टू, इस तरीके से। तो जब एट को हम इस फॉर्म में एक्सप्रेस किए हैं तो क्या ये वाला जो फॉर्म है वो एट के इक्वल होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा, क्योंकि आप एट को ही तो इस फॉर्म में एक्सप्रेस किए हैं। तो यहाँ पे भी बोला था कि ये दोनों नंबर के एचसीएफ को इस फॉर्म में एक्सप्रेस किया है, तो इस ये दोनों नंबर का जो एचसीएफ होगा वो इसके इक्वल होगा, क्योंकि एचसीएफ को ही इस फॉर्म में एक्सप्रेस किया है। तो यहाँ पे हो जाएगा HCF equal to eighty five n minus one hundred fifty three. तो यहाँ से एचसीएफ देखिए यहाँ पे निकाल रखे हैं, इसका एचसीएफ आया सेवनटीन, तो यहाँ पे आ जाएगा seventeen equal to eighty five n minus one hundred fifty three. तो इसको इधर लाइए तो ये हो जाएगा सेवनटीन और प्लस वन हंड्रेड फिफ्टी थ्री, ये आ जाएगा one hundred seventy equal to eighty five n. तो एन इक्वल टू होगा one hundred seventy upon eighty five, तो ये आ जाएगा एन का वैल्यू टू। एग्जाम्पल थर्टीन देखिए, करा if P one and P two are odd prime numbers such that P one greater than P two then P one का स्क्वायर माइनस पी टू का स्क्वायर। देखिए यहाँ पे आप कुछ वैल्यू ले लीजिए अपने मन से, आपको खुद पता चल जाएगा। जैसे पी वन और पी टू क्या था, ऑड प्राइम नंबर था, और पी वन का वैल्यू होना चाहिए बड़ा पी टू से, तो एक हम ले लेते हैं फाइव और एक ले लेते हैं थ्री, ये दोनों ऑड प्राइम नंबर है, और यहाँ पे पी वन बड़ा है पी टू से। तो उसके बाद बोला था पी वन का स्क्वायर minus P two का स्क्वायर। तो पी वन का वैल्यू फाइव, तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, और पी टू का स्क्वायर, तो पी टू है थ्री, तो थ्री का स्क्वायर नाइन। यहाँ पे इसको माइनस करिए तो ये आएगा सिक्सटीन। और ये सिक्सटीन कौन नंबर है, इवन नंबर होगा, क्योंकि ऑड तो होगा नहीं, प्राइम भी होगा नहीं, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। Example fourteen, n square minus one is divisible by eight if n is, कहता है एन स्क्वायर माइनस एन है जो एट से डिविजिबल होगा जब एन का वैल्यू क्या होगा। तो देखिए एट से कौन कौन डिविजिबल होगा, एट होगा, सिक्सटीन होगा, ट्वेंटी फोर होगा, थर्टी टू, फोर्टी, इस तरीके से ये सब नंबर एट से डिविजिबल होगा। अब आपको यहाँ पे लाना है एट, या फिर जैसे आप एन की जगह पहले वन पुट करिए तो वन का स्क्वायर वन और वन माइनस वन जीरो, तो एन की जगह वन पुट करिएगा तो इसका वैल्यू आएगा जीरो, जो कि जीरो तो हर एक नंबर से डिविजिबल होगा। उसके बाद एन के जगह पे आप थ्री पुट करिए, एन इक्वल टू थ्री, तो ये आ जाएगा थ्री का स्क्वायर नाइन और नाइन माइनस वन एट, तो ये बिल्कुल एट से डिविजिबल होगा। आप एन के जगह पुट करिए फाइव, तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और twenty five minus one twenty four, ये भी आप देख रहे हैं एट से क्या होगा, डिविजिबल होगा। इसका मतलब एन का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, ऑड नंबर होगा, तो यहाँ पे आ जाएगा C. Example fifteen, if the HCF of 408 and 1032 is expressible in the form इतना then value of n। ये पहले जैसा ही क्वेश्चन है, ये दोनों नंबर के HCF को इस फॉर्म में एक्सप्रेस किया है, तो इसका जो HCF होगा इसके इक्वल हो जाएगा। That means HCF equal हो जाएगा 1032 m और माइनस इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आ जाएगा 2040। यहाँ से HCF देखिए, इसका निकाल रखें, HCF आया 24, तो यहाँ पे 24 डालिए, equal to one zero three two m minus two zero four zero. इसको इधर ला के ऐड करिए तो ये हो जाएगा two zero six four equal to one zero three two m. तो यहाँ से एम इक्वल टू हो जाएगा two zero six four divided by one zero three two, तो ये दो बार में कटेगा तो एम का वैल्यू टू हो जाएगा। Example sixteen, the sum of the HCF and LCM of twelve, twenty one and fifteen is, ये तीनों का HCF और LCM का सम क्या होगा। तो आप ट्वेल्व को लिखिए टू का square into three, twenty one को लिखिए थ्री इंटू सेवन और फिफ्टीन को लिखिए थ्री इंटू फाइव। अब यहाँ से HCF निकाल लीजिए, HCF जो तीनों में होना चाहिए, तो यहाँ से देखिए थ्री तीनों में है और इसका मिनिमम पावर भी वन ही है तो थ्री रह जाएगा। LCM देखिए सारा प्राइम नंबर को नोट करिए टू थ्री फाइव और सेवन, और यहाँ पे मैक्सिमम पावर चाहिए तो टू का मैक्सिमम पावर टू, बाकी सबका वन ही है। मल्टीप्लाई करिए तो टू का square four into five twenty into twenty one, तो आ जाएगा फोर हंड्रेड ट्वेंटी। अब ये दोनों का सम करना है HCF और LCM का, तो यहाँ से हो जाएगा three plus four hundred twenty, तो ये आ जाएगा four hundred twenty three.
एग्जाम्पल 17 कहता है if the LCM of two number is three six double zero then which of the following can not be there HCF. आपको हमेशा यह रखना है कि HCF divides LCM completely. HCF है जो एलसीएम को कम्प्लीटली डिवाइड कर देता है। तो यहाँ पे बोला कि ये चार में से कौन है जो इसका एचसीएफ नहीं हो सकता, तो जो एलसीएम को डिवाइड नहीं करेगा वो उसका एचसीएफ नहीं होगा। आप चेक कर लीजिए यहाँ पे, जैसे ऑप्शन ए में है 600, तो 600 से डिवाइड करिए इसको, ये तो कम्प्लीटली डिवाइड कर देगा 6 बार में। सेकंड में है 500, तो three six double zero upon five hundred. यहाँ से देखिए 5 से 36 कभी भी नहीं कटेगा कम्प्लीटली, तो ये रॉन्ग हो जाएगा, मतलब यहीं इसका एचसीएफ नहीं हो सकता। बाकी ये दोनों भी चेक करिए, ये दोनों कम्प्लीटली डिवाइड कर ही देगा। Example 18, given that HCF of इतना एंड इतना इक्वल टू 40 एंड LCM of इतना एंड इतना इक्वल टू इतना, तो कहता है फाइंड के। देखिए दो नंबर दे रखा है, दोनों का एचसीएफ 40 है और दोनों का एलसीएम इतना है, तो कहा के का वैल्यू क्या होगा। तो आपको पता है first number into second number equal to होता है HCF multiply LCM। तो यहाँ पे एक नंबर है 2520 इंटू सेकेंड नंबर है 6600 और एचसीएफ दे रखा है 40 और एलसीएम दे रखा है 252 इंटू के। यहाँ से कट करिए, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो और 252 से 252, अब 4 से ये कट जाएगा 1650, तो यहाँ से हो जाएगा k equal to 1650। Example 19, तो यहाँ पे देखिए करा if A equal to two पे पावर टू इंटू थ्री पे पावर एक्स, बी का वैल्यू इतना दे रखा है, सी का वैल्यू इतना दे रखा है और यहाँ पे तीनों नंबर का एलसीएम इतना दे रखा है, तो हमसे पूछा एक्स का वैल्यू क्या आएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या करते हैं, इसका एलसीएम दे रखा है और इसका एलसीएम आप निकाल के देखिए कितना आता है। एलसीएम इसका हो जाएगा two into three into five into seven. पहले सारे प्राइम नंबर को आप नोट कर लीजिए और उसके बाद क्या करिए, मैक्सिमम पावर चढ़ाइए, तो 2 का मैक्सिमम पावर 2, 3 का मैक्सिमम पावर 1 1 एक्स, तो आपको एक्स को लेना है, और 5 पे पावर 1 और 7 पे पावर भी 1, तो इसका एलसीएम तो ये हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको पुट करिए, 2 पे पावर 2 इंटू थ्री पे power x into five into seven equal to हो जाएगा 3780। इसके बाद इसको फैक्टराइज कर लीजिए आप, तो इसको फैक्टराइज करिएगा तो ये आएगा 2 पे पावर टू इंटू थ्री पे power three into five into seven. अब आप कंपेयर करिए, एक्स का वैल्यू हमसे पूछा था तो एक्स यहाँ पे है और इधर 3 वाला टर्म, तो ये हो जाएगा 3 पे पावर एक्स इक्वल टू 3 पे पावर 3, तो जब बेस इक्वल तो पावर भी इक्वल हो जाएगा, तो एक्स का वैल्यू 3।
एग्जाम्पल ट्वेंटी देखिए, द डेसिमल रिप्रेजेंटेशन ऑफ इतना बिल, कहता है इसका जो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन होगा वो कितने पैलेस के बाद टर्मिनेट होगा। यहाँ पे दे रखा है इलेवन अपॉन टू पे पावर थ्री इंटू फाइव। इसमें आपको हम बताएं कि हमेशा आपको टू और थ्री का मैक्सिमम पावर आपको लेना है। तो यहाँ पे फाइव पे पावर वन है, यहाँ पे देखिए थ्री है, तो थ्री और वन इसमें मैक्सिमम कौन है, तीन है, तो ये हो जाएगा after three places, after three place of decimal, मतलब डेसिमल के तीन पैलेस के बाद ये टर्मिनेट हो जाएगा। Question number twenty one, which of the following numbers has a non terminating repeating decimal expansion. इसमें कह रहा है कि किसका जो डेसिमल एक्सपेंशन होगा वो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा। जैसे चेक करिए यहाँ पे सिक्स अपॉन फिफ्टीन है, तो यहाँ पे होगा six upon three into five. अब यहाँ पे डायरेक्ट इसको आप नॉन टर्मिनेटिंग नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए थ्री से ये कट रहा है दो बार में, तो ये हो जाएगा टू अपॉन फाइव, ये हो जाएगा टर्मिनेटिंग। सेकेंड है आपका twenty one upon two eight zero, तो यहाँ पे ये होगा ट्वेंटी वन अपॉन, इसको फैक्टराइज करिए तो ये हो जाएगा सेवन अपॉन टू पे पावर थ्री इंटू फाइव, ये कटेगा तीन बार में, तो ये आएगा थ्री अपॉन टू पे पावर थ्री इंटू फाइव, तो ये भी आपका टर्मिनेटिंग ही है। उसके बाद इसको चेक कर लीजिए सी नंबर, सी में है one one seven upon five का स्क्वायर इंटू फाइव पे पावर थ्री, तो यहाँ तो नीचे सिर्फ और सिर्फ फाइव ही है, और यहाँ पे कटेगा भी, आप काट भी सकते हैं, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं है, ये भी टर्मिनेटिंग ही होगा। और डी में seventeen upon two hundred ten, यहाँ पे देखिए इसको लिखेगा, ये सेवेंटी सेवन है, seventy seven upon two hundred ten को आप लिखेगा two into three into five into seven, इस तरीके से। तो ये सेवन से कटेगा इलेवन बार में, तो ये मेरा बचेगा eleven upon two into three into five. यहाँ पे देखिए टू और फाइव के अलावा एक और नंबर आ गया थ्री, तो यही आपका जाएगा नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ये एग्जाम्पल ट्वेंटी टू है। If two positive integer a and b are written as a equal to इतना एंड बी इक्वल टू इतना, दो पॉजिटिव इंटीजर ए और बी है और ए को इस तरीके से लिखा और बी को इस तरीके से लिखा, जहाँ पी और क्यू क्या है तो इंटीजर, ये प्राइम नंबर है। Such that H C F of A and B equal to इतना and L C M of A and B equal to इतना। यहाँ पे क्वेश्चन में से not equal to लिख दिया है, उसको आप इक्वल टू कर लीजिएगा। तो पूछा है then M plus N into R plus S equal to क्या होगा। यहाँ पे ए इक्वल टू है पी क्यू इंटू क्यू पे पावर फोर और बी इक्वल टू है पी स्क्वायर इंटू क्यू पे पावर थ्री। और यहाँ पे देखिए एच सी एफ इसका दे रखा है ए और बी का, पी पे पावर एम इंटू क्यू पे पावर एन, और इसका एल सी एम दे रखा है P पे पावर पी पे पावर are into Q पे पावर एस, इस तरीके से। तो यहाँ से पहले आप दोनों का एचसीएफ और एलसीएम निकालिए, इसका एचसीएफ क्या हो जाएगा, तो दोनों में जो कॉमन है तो पी भी दोनों में है और क्यू भी दोनों में है। मिनिमम पावर डालिए इस पर, तो पी का मिनिमम पावर टू और क्यू का मिनिमम पावर थ्री, तो ये हो जाएगा पी स्क्वायर इंटू क्यू पे पावर थ्री। तो यहाँ पे पुट करिए एचसीएफ की जगह पी स्क्वायर इंटू क्यू पे पावर थ्री, इधर है पी पे पावर एम इंटू क्यू पे पावर एन। अब कंपेयर करिए पी वाले को पी के साथ, तो जब बेस बराबर तो पावर ही बराबर होगा, तो यहाँ से एम इक्वल टू टू हो जाएगा। और यहाँ से भी कंपेयर करिए क्यू वाला का क्यू के साथ, तो इधर हो जाएगा एन इक्वल टू थ्री। अब इसका एलसीएम निकालिए, तो एलसीएम इक्वल टू हो जाएगा, यहाँ सारे प्राइम नंबर नोट करिए, तो दो ही तो प्राइम नंबर है, एक पी और एक क्यू। मैक्सिमम पावर दीजिए, तो पी का मैक्सिमम पावर थ्री और क्यू का मैक्सिमम पावर फोर। अब यहाँ पे इसका वैल्यू पुट करिए, पी पे पावर थ्री इंटू क्यू पे power four equal to P पे पावर are into Q पे पावर एस। अब यहाँ पे देखिए कंपेयर कर दीजिए पी वाले को पी के साथ, तो बेस बराबर तो पावर ही बराबर होगा, तो आर का वैल्यू थ्री, और सिमिलरली क्यू का कंपेयर क्यू से, तो यहाँ से एस का वैल्यू फोर हो जाएगा, एस सही है। तो हमसे पूछा था M plus N into M plus N into R plus S, तो यहाँ पे वैल्यू पुट करिए एम प्लस एन तो टू प्लस थ्री, यहाँ से हो जाएगा टू प्लस थ्री और यहाँ पे हो जाएगा थ्री प्लस फोर, तो ये हो जाएगा five into seven, that means thirty five. Example twenty three, the smallest number which when divided by seventeen, twenty three and twenty nine leaves a remainder eleven each, each case. कहता वह छोटी से छोटी संख्या कौन सा है जिसको सेवनटीन, ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी नाइन से डिवाइड करने पे रिमाइंडर इलेवन बचना चाहिए। तो यदि यहाँ पे हम तीनों का एलसीएम निकाल लेंगे तो हमको सबसे छोटा नंबर पता चल जाएगा, उसके बाद हम रिमाइंडर वाला केस देख लेते हैं। तो यहाँ से पहले एलसीएम निकालिए, एलसीएम ऑफ सेवनटीन, ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी नाइन। तो यहाँ पे आप देखिए तीनों प्राइम नंबर है, तो इसका एलसीएम क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये आ जाएगा one one three three nine. तो ये जो मेरा स्मॉलेस्ट नंबर आया है वो तीनों से डिविजिबल होगा, एग्जैक्ट डिविजिबल होगा। लेकिन यहाँ पे बोला था कि रिमाइंडर इलेवन बचना चाहिए। जैसे आप किसी भी नंबर का एलसीएम निकालिएगा टू और थ्री का तो सिक्स आएगा, तो ये क्या होगा, ये एक स्मॉलेस्ट नंबर है जो दोनों से क्या होगा, डिविजिबल होगा। तो यहाँ पे भी हम तीनों नंबर का एलसीएम निकालें तो ये एक स्मॉलेस्ट नंबर है जो तीनों से क्या होगा, डिविजिबल होगा। लेकिन हमको बोला था रिमाइंडर इलेवन बचना चाहिए। जैसे यहाँ पे आप डिवाइड देकर देखिए सेवनटीन से one one three three nine में लगाइए सिक्स बार में वन हंड्रेड टू, यहाँ पे आएगा इलेवन, फिर थ्री उतारिए, फिर सिक्स वन में लगाइए वन जीरो टू, ये बच जाएगा वन वन। फिर नाइन उतारिए और लगाइए सेवन बार में वन वन नाइन, देखिए जीरो आ गया रिमाइंडर। तो लेकिन हमको बोला था रिमाइंडर इलेवन बचना चाहिए, तो यदि आप इस नंबर को इलेवन इंक्रीज कर दीजिए तो फिर रिमाइंडर इलेवन बचेगा। तो यहाँ पे क्या करना होगा, मेरा जो रिक्वायर्ड नंबर होगा, रिक्वायर्ड नंबर वो हो जाएगा one one three three nine plus eleven, तो ये आ जाएगा one one three five zero. अब आप इस नंबर को डिवाइड करिए ये तीनों से, पक्का हर एक स्थिति में रिमाइंडर में इलेवन ही बचेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कहता है if H C F of x and eight is four then LCM and LCM equal to twenty four then x is what. कहता है दो नंबर है जिसका एच सी एफ फोर दे रखा है और एल सी एम ट्वेंटी फोर दे रखा है, तो एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए आपको पता है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, यहाँ पे लिख दीजिए first number multiply second number equal to होता है H C F multiply L C M. तो यहाँ पे एक नंबर एक्स है और दूसरा नंबर एट है, तो ये हो जाएगा x into eight equal to H C F four और एल सी एम ट्वेंटी फोर। यहाँ काटिए एट से थ्री बार में, तो ये हो जाएगा एक्स इक्वल टू ट्वेल्व।